के लिए हमेशा सबसे मुखर रहने वाले भावनातपूर के विधारेक बानु प्रताप साही जी हमारे साथ हैं बानु जी जावोमों सरकार ने जो वादा किया था 1932 का वो तो आज यहां से विधियक पास कर दिया और पाले अब डाल दिये हैं केंद्र में यानि कि आपके भा करती हुई है हम से चूप हुई है हम पूरी तरह से घिर गये हैं इसलिए दिखावा के लिए यह 1932 का खतियान विसे सत्र बुला करके और वह भी नवी अनुसूची के लिए इन्होंने भेजने का काम कि यह भी तो हो सकता है कि जैसे कोट में खारीज हो जाएगा यह बाते उठ रही थी वो खुद सदन में कह चुके थे कि कोट में जाने पर यह खारीज हो जाएगा तुसे बचने के लिए नवी अनुसूची का रास्ता अक्तियार किये हो नहीं नवी अनुसूची का रास्ता 2013 से पहले हो सकता है 2013 के बाद नवी अनुसूची की भी समिक्षा वैस या सुप्रीम कोट के जजमेंट आने के बाद अब इसको कोई कवर नहीं कर सकता है चुकि 2002 में ही उच नियाले राची ने पांच जजों का बेंच ने इस पर अपना मंतब्य दिया है और उन्होंने डाइक्षन भी दिया है तो यह नावी अनुसूची में का सब्जेक्ट नहीं था यह मुखमंत्री ने चेत्र के जनता को प्रदेश के जनता को गुबरा करने के लिए जामुमों अरूप लगाती रही है कि ततकालीन जो वाजपास सरकार थी उसने अपना प्रक्ष मजबूती से नहीं रखा खुद जामुमों के प्रवक्ता कह रहे हैं कि अब इस सरकार को यह अधिकार है कि वह 20 साल 50 साल के बाद भी कोट में जा करके उसको संसोधन के लिए या उसमें अपना पच्छ रखते हुए न्याले से न्याय का उमीद कर सकता है वही करके उनको यह बात पास कराना चाहिए था जो गोट के लिए इनोंने जनता को धार्खन के जन किता रहता है आज जब वो सडन में लंबे समय के बाद आये तो क्या है से पर क्या चाहिए फैनने उनसे हमारी हूई मैंने उनका सामत्य और वह यहहां है प्रताडित लोग हैं बेचारे तीनों एक अलपसंख्यक के नेता है एक क्रिस्टियन के नेता है एक आदिवासी के नेता है तीनों को इन लोगों ने फसाने का काम किया जेल भेजवाने का काम किया है तो वैसे लोगों के साथ हम लोगों की भावना खड़ी है और हम लोग चा सुरेन कम सुन 17 नवंबर 2022 उसी तरह से भविस्व में इडी ने भी नोटिस लिया है तो हो सकता है इरफान जी को भी नोटिस सवाल आप से की लगातार आरोफ लगते रहें कि किंद्री एजिंसिया भाजपा की सारे पर काम करती है पिछले दिन जब अनूप जय मंगल सिंग ज उसके साथ में सब्सक्राइब को कुछ नहीं करना है इसलिए कि वह मामला है अगर कोई गाड़ी हायर किया गाड़ी किराया पर लिया उस पर किसका इस्टिकर है नहीं है यह अलग भी से और उस पर जिसका गाड़ी था उसका भी बयान आप लोगों ने देखा लेकिन जो य यह बाते सामने आई है कि अनुप सिंग्जी का प्रति दीन का कमाई एक करोड रुपया है तो यह तो ताजूप का बात है बहुत बहुत धन्यवार तुमारे साथ थे भावनात्पूर के विधायक भानु प्रताब साही जी जिन्होंने पूरे बेबाकी से अपनी बात रख ते नवी अनिसुची का रास्ता लेने का जो उनका तरीका है वो कहीं न कहीं एक संदेह पैदा करता है कि इरादे साफ नहीं है इस मामले को लटका कर रखकर इस पर राजनिती करने के उनके मंसा है अपने कैमरा साही हो गिरिकी राज के साथ विधान सभा से मैं भी एदट पिंटू फिला रितना ही